हेलो दोस्तों तो चली हम लोग बात कर रहे थे हैं सामान निग्यान के बारे में तो इसमें हम लोग टॉपिक उठाया था इतिहास हिस्टिरी तो इसमें बात कर चुके हम लोग फ्रेक इतिहासिक काल के बारे में इतिहासिक प्रती इतिहासिक भारत के बारे में अब बात करें के शुआप लौब ऑजिसमें सिंदूगाटी या सभ रपर सबसब्टा के वारे में याद रखे सामान ज्यान से समभीथ आपके जितने भी चेप्टर कि अट भुथ होते जा रहें वो सावं नाम की सामान ग्यान की नाम से जो फिले लिष्ट सूची बने वी है उसी में नली हुए तो सिंदु घाटी या हडपा सब्विता का समय रहा है पच्छीस सो इसाफूर्थ से सत्रेसो पचास इसाफूर्थ सेंदव सब्विता आध इतिहासिक काल की सब्विता थी हबड़ा हडपा संस्किती को कास युगीन सब्विता भी कहते है हडपा सब्विता को क्या कहते है कास युगीन सब्विता रपता हडपा की लोगों को तांबे और टिन मिलाकर कांसा बनाने की विधी आती थी ताम में पासाणी फेश्ट भूमी पर सिंदू घाटी नामक बिक्से सब्विता का अविर्भाव हुआ जिसका केंद भार्तिय महादीप के फ्रस्मोत्तर भाग में था हडपटिली कसरफितम उल्ले 1826 में चाल्स मैसन द्वारां किया गया लेकिन एक प्राचीन उन्नत सब्विता का रहस युद घाटन 1856 में कराची और लाहुर के बीच रेल पटली विच्छाने के दौरान हुआ जब जोन व्रेंटन और बिलियम व्रेंटन नाम अंग्रेजों ने दो प्राचीन नगरों हडपपा और मोहंजोदुरों का पता लगाया था इस सब्धा का नाम हडपपा संस्किती इसलिए बढ़ा क्योंकि 1921 में पाकिस्तान के पंजाब प्रांध में इस्तित हडपपा मोंटगुरी गुमरी जिला नामकिस्तान पर ही सरपितम दयाराम साहनी और माधाव सरूर वत्स के नेतत में उत्कनन हुआ ठीक इसलिए हडपपा सब्धा कहते हैं इस सब्धा के इस प्राचीन सब्धा के दूसरे महत्पूंड इस्तल मोहन जोदरो है जिसे मिर्थकों का टिला भी कहा जाता है मैं उत्कनन कार 1922 में राखल्दास बनरजी के नेतत में आरम हुआ जो बरतमार में पाकिस्तान सिंद प्रांथ के लरकाना जिले में इस्तित थे मोहन जोदरो टिर उक्ते दोनों इस्तलों पर सयुक्त उत्खनन कार के पश्चाद भार्दिय पूरातत्त विभाग के ततकालीन महानेदेशक सर जौन मार्सल ने 1924 में सिंदू सब्धिता का सीवगीन नावा के एक उन्नत नगरिय विवस्ता की खोज की बिदीवत गोशना की बाद में जे एफ मेके ने 1927 से 1931 तब तथा जी एफ डेल्स ने 1963 इसी में मुहन जोदरो में उत्खनन कार किया फिगट ने हडप्पा और मुहन जोदरो को एक विस्तत समराजे की दो की जुडवा राध्धानी का ठी एन दोनों सहरों की जुडवा राध्धानी बैसे तो हडप्पा सब्विता का केंद पंजाव और सिंध मुक्ता सिंदु घाटी में ही है लेकिन सेंदाव सब्विता दच्छन और पूर में वलुचिस्तान गुजरात राजिस्तान हर्याना पश्मी उत्तर विदेश जम्मू उत्तरी अफगानिस्तान तक विश्चत है यगिपी हडपा सब्विता के लगभग 1000 इस्थलों के बारे में जानकारी पराप्त हो चुकी है लेकिन इने में से केवल 6 को ही नगर माना जाता है हडपा मोहंजोदरो सिंध का चनहुट देडो गुजरात का लोथर उत्तरी राजिस्तान का कालीवंगा और हर्याडा का हिस सार जिले में स्थित बनवाली तिर्वोजाकार हडपा संस्किती का समूच्चा छेतफल 12,992,600 वरक किलोमीटर था जो ततकालीन मिस इभं मेसपोटामिया छेतफल से कापी अधिक है सिंदू सब्विता का विश्तार भारत इभं पाकिस्तान में लगभग 1500 इस्थलों पर प इस्थ में आलंपूर उत्तरफिदिश तक नौर्थ में मांदा कस्मी तक और साउध में दायमाबाद महराश्ट तक और बेश्ट में सूतकांग गे डोर पाकिस्तान तक ठीच है काली वंगा और बनवाली में हडपा पूर वहडपा काली संस्कितियों का प्रमाण मिलता है यहां बेना पकी इंटों के चबूतरे सडकों तथनालियों के अवसेस हडपा यूगीन है सूत कांगे डोर और सोड़कोतदा जैसे समुद्री समुद्री तट्रिये नगरों में भी इस सब्धिता के उन्नत रूप से दर्शन मिलते हैं जहां नगर दुरुख त्वराप्त होते हैं गुजरात के काठिया वाड़ प्राजदी में इस्तित रंगपूर और रोजडी नामगिस्थल में इस सब्धिता की उत्रावस्था का संकीत मिलता है पिथम नगर नियोजन हरप्पा संस्किती की सरोष्ट कृष्ट विसेष्था इसका नगर नियोजन है हरप्पा और मुहन जोद्रो तोनुही नगरों के अपने दुरुख थे जहां संब्धा सासक बर्ख के सदस रहते थे पिथिक नगर में दुरुख के बाहर निचली इस्तर पर इंटों की मकानों वाला नगर वसा हुए था अलेकजेंडर कनिंगम को भारतिय पुरातत्य का जनक कहा जाता है इसे याद रखना है अलेकजेंडर कनिंगम को भारतिय पुरातत्य का जनक कहा जाता है भारतिय पुरातत्य सर्वेक्चन संस्किती मंत्राले के अधीन एक विभाग है याद रखना पूछा जा सकता है भारतिय पुरातत्य सर्वेक्चन किस मंत्राले के अधीन आता है संस्किती मंत्राले के आगे बात करते हैं सिंदु घाटी सब्विता काल नेधारान रेडियो कारवन विदी 2500 इसा पूर्प से 1700 इसा पूर्प तक है DP अगबाल की अनुसार सिंदु सब्विता काल 2350 इसा पूर्प से 1750 इसा पूर्प तक है मेड़ मोद्राओं के आधार पर मेड़ मोद्राओं के आधार पर सिंदु सब्विता काल 2500 इसा पूर्प से 1800 इसा पूर्प माना जाता है मारसल के नुसार मारसल ने सिंदु सब्विता काल 2350 इसा पूर्प से 2750 3250 इसा पूर्प से 2750 इसा पूर्प माना है फ्रेहिल्दर के नुसार सिंदू सबिता का काल 25 सो इसापूर से 1500 इसापूर माना है हरपा संत्किदी के अध्यान के साथ चाल्स मेशन, कनिंगम, एम भीलर, मादो सरूफ, वस्स आधी जुड़े है सिंदू सबिता के उद्धान का काल, चर्मोत्स का उस्त काल 21 सो इसापूर माना जाता है पिरमुक बस्तुएं, ये बस्तुएं प्राप्ती के स्थल जहां से मिली है ताबा, बलूचिस्तान, राजिस्तान, दश्चन भारत, अफगानिस्तान टिन, बंगाल, अफगानिस्तान, इरान, चांदी, अजमेर, दश्चन भारत, अफगानिस्तान, इरान लाजवर्द, बदकसान, उत्तरफूर्व अफगानिस्तान, मैसोपोटामिया सोना, मैसूर, कंधार, अफगानिस्तान इस्फटिक, पामीर, कस्मीर, भारस जामोनिया, महराष्ट में, संग, कोडी, दच्छिण भारत और सोराष्ट, गुमेद, सोराष्ट, सेलखडी, बलुचिस्तान, राजिस्तान, सीशा, इरान, अफगानिस्तान, एवं राजिस्तान फरित, नील, मडी, इरान में, नील, मडी, महराष्ट में, ठीक अब बात करते हैं हडपपा संस्किती के पतन के कारण है यह पतन के कारण है और यह मत के संस्थापक है नदी की सिस्कृता सूध और अगवाल के अनुसार आएस्थिर नदी तंत लेंबिरिक जलवाई परिवर्तन आरेल इस्टीन और एस एन घोस प्राक्तिक आपदा के यूगार केनेडी भूकम रैक्स डेल्स पारिस्थिति के आसंतुलन फियर सर्विस आरेयों का आखमड आर माल्टी मर बाह आखमड गार्डन चाइल्ड और इस्टूर्ड इबगट बार्ड मेकी राव मार्शल ठीक इखा थम महा देवन एक भारती है पूरा लेक सास्त्री और भूत पूरिक भूत पूरिक लोक सेवक हैं जो सिंदू घाटी सबिता के पूरा लेक सास्त्री पर अपने सुफिक गिता और तमिल ब्रह्मी अभिलीकों का सपलता पूरवक अर्थ निकालने के लिए जाने जाते हैं सेंदव वासी दसमलो फैडाली कर आधारित बांटों का पूर्प करते थी खुदाई में सोले गुड़कों में बांट प्राप्त हुए हैं जैसे सोले 64, 160, 320, 640 सिंदू सपलता में इंटों का अनुपात चार अनुपाते दो अनुपाते एक था टेरा कोटा का उपियोग हडपा काल की मुद्राओं के तिर्मार में मुक्क रूप से किया जाता था सेंदव वासीयों की जीवन का मुक्क वे उसाय किरसी कार है सिंदू घाटी सब्विता के विशाय में जानकारी कम प्राप्त हुई है क्योंकि उस काल की लिपी आज तक पड़ी नहीं जा सकी इसकी लिपी भाव चित्रात्मक थी सिंदू घाटी के लोगों दोरा फेयोग में लाए जाने वाले बरतन है शाक परवने होते थे पतली गर्दन वाले बड़े आकार की घड़े और लाल रंग के बरतनों पर काले रंग की चित्थकारी हडपा की बरतनों की मुख्य पे सेशता थी सिंदू सपिता से प्राप्त अनाज, चावल, जो, खजूर, गयंग, कपास, तरवूज, मटर, बरासिका, जुनसी, तिल एवं सरसों है हडपा सपिता की सर्वादी की स्थल गुजरात राज्य में मिले पहली बार कपास उब जाने का सिरे हडपा भासियों को जाता है सर्वादिक, स्वास्तिक, चिन्न की आउसेस हडपा सब्रता से मिले है लोथल, मैं मिट्टी से निर्मित गोड़े की पितिम्या मिल प्राप्त हुई है सिंदवासी, मात्त देवी की पूजा करते थे सिंदू चित का प्राची नाम मेलूहा है सिंदू महरों पर एक सिंगी साड की चित सरवादिक मिले है सिंदू सब्रता के लोग के लोथल और कालीवंगा से हवन कुंड के का साक्ष मिला है कहां से लोथल और कालीवंगा से हवन कुंड के साक्ष मिले है पालतू पसू में थे बेल, बेल, भेस, भेड, बकरी, सुगर, कुत्ता बिल्ली, गधा, उूट, कुगरवाला साड, हाती, गैडा गाय के साक्ष नहीं मिले है याद रखिए गाय के साक्ष सिंदू घाटी सब्था में नहीं मिले रखिबेद में हडपा सब्था को हर यूपिया कहते है हर यूपिया कहा जाता है विस्त में चांदी का सरपितम भारत में पाई गई ठीक हडपा सब्था में सिंदू सब्था का मुख केंद हडपा था सिंदू बासी लोहे से परचित नहीं थे गाय से भी परचित नहीं थे और लोहे से भी परचित नहीं थे सिंदू बासीओं का मुख भोजन गयों और जो और गयों है मोहन जोद्रोडों की लोग कताई के लिए तकलियों का इस्तिमाल करते थी हड़ापाई लोग नाव बनाने का काम भी करते थी सेंदव कालीन मुहरें बनाने में सरबादी कुपयों सेल खड़ी कप किया जाता था इस तरी मिड़ मूर्तियां मिट्टी की मूर्तियां अधिक मिलने से ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि सेंदव समाज मात सत्तात्मत था की संदव मोहरें विलनाकार वरगाकार आयताकार और विद्ताकार हैं सेंदव गाटी की खुदाई में मिले आवसेसों के ततकालीन व्यापारिक और आरθिक विकास की घोतक मुद्राय हैं वर्गाकार मोहरें सरबादिक फिचलित थी सेंदाव कालीन सरबादिक मोहरें मोहन जोदोडों से मिली हैं लोथल और काली बंगा से योगम समाधियां मिली हैं हरपा कालीन पुरा इस्थल पुडाल से चांदी के दो मुकट मिली हैं हरपा में सबों को दपनाने जबकि मोहन जोदोडों में सबों को जलाने की पिता थी हरपा में क्या था हरपा में लोग सबों को दपनाते थी और मोहन जोदोडों में जलाने की पिता थी लोथल सुर्व कोददा सिंदू सब्धा का बंदर गाता कौन-कौन से लोथर और सुर्व कोददा लोथल से एक तराजू मिली है सेंदव बासी मिठास के लिए सहत का प्योग करते थे परदा पिथा एवं बैस्याविती सेंदव सब्धा में पिछले थी सेंदव बासी वथक को अत्यदिक पवित मानते थे हड़पा संस्किती के बिनास का ठीक कारण ग्यात नहीं है सिंदू नदी की बाड़, सिंदू नदी कमाल बदलना बरसा की कमी भूकम पेवं विदेशी आकमड रेशे कारण समय समर पर बताए गए है इसके बिनास के, सेंदव सब बता कि बिनास का संभावता सबसे फ्रभावी कारण है बाड़ हडपा से तामे की बनी हुई एक का गाड़ी प्राप्त हुई है हडपा से एक दरपन प्राप्त हुआ है जो तामे का बना हुआ है हडपा से प्राप्त मुद्रा में गरोण का अंकन मिला है मुहन जोदुलों में सबसे बड़ा बावन विसाल अन्नागार मिला है कहा है विसाल अन्नागार? मुहन जोदुलों में मोहन जोदुलों से सूती वस कपड़े के साक्ष तथा नर्तकी की एक कांस मूर्ती मिली है कांस की नर्तकी उसकी मूर्ती कला का सर्फशेश नमूना है मोहन जोदुलों से पांच बेलना का एमुद्राइफ राप्त हुई है सिंदू सपिता के फिर्मों के स्थल लोथल में बंदारगाय का अस्तित मिला है जहां विदेशी जलयानों का आवागमन होता था लोथल गुजरात के एहमदाबास से 80 किलोमीटर दूर अरब सागर तठवर खंबात की खाड़ी में स्थित है कि कि अगया है कि अगया है कि उननी सो पच्पन चप्पन इसवी में हुई खुदाई में यहां दो सो सूले मीटर लंबी 36 मीटर चोड़ी तथ तीन मीटर गहरी इंटो से निर्मित गोदी का पता चला है लोथल में महला फुरोष को एक साथ दफनाय गया है उंट की हण्डियां काली बंगा से पराप्त हुई है उंट की हण्डियां कहां से काली बंगा से गोडे की एस्तियों का उस्विस सुर्व कोतदा से मिला है चंद देडुन से दवात तथा मन के बनाने का कारिखना भी पिराप्त हुआ है बात करते हैं कुछ धार्मिक पिति चिन्नों के बारे में तीक तावीज इसके द्वारा बिभौतिक व्राधियों अत्वा प्रेत आद्माओं से छोटकारा पाने का प्रियास करते थे स्वास्तिक सूर्यो पासना का पिति यह चिन्नसंभावता हडपा सबितागी देने तीसरा योगी के रूम में बैठे हुए पुरुष सिभ सिभ को आज भी योगी स्तुरुक के नाम से भी संभोधित किया जाता है सिरंग सिरंग महाभारत में सिभ को त्री सिंग कहा जाता था सिरंग सिभ से सम्मन देते बैल संगहार कारी देवता सिभ का बाहन था या सरवादिक धार में मत का पसू था बकरा वली हेतु प्युक्त होता था भैसा एक मुद्रा पर भैसा व्यक्ति को उच्छाले हुए एबं एक अन मुद्रा पर व्यक्तियों के समूपर आकमर करते हुए इस दिखाए गया है जो कि किसी देवता के सत्रों पर विजय का पितिक है नांग इसकी इनकी भी पूजा होती थी बैल, भेड, बकरी की हड़ियों के लिए फसुबली का गोतब कांस नर्त की मंदिर की कल्पना करने पर नित भी धार्मे मात्गा हो सकता है सबों के साथ बरतनेवं अन्नसामगरी, मित्तिव के बाद जीवन में विश्वास सबों को उत्तरदस्चिन देशा में लिटाना, धार्मे में विश्वास का गोतब दो सबों का एक साथ गाड़ा जाना, प्रोस की मित्तिव पर बाद संभाता इस्तरी का सती होना सिंदु गाटी की प्राचेन संस्किती और आज के हिंदु धरम के वीच जैव संबन्द का प्रमाड पत्थर पेड़ पसू की पूजा से मिलते हैं अब बात करते हैं हम लोग, सिंदु सबिता की महत्पून उत्खनन इस्तल उनकी तटी है इस्तिती, ठीक है? ये नदी या थट हो गया, एक खुदाई बरस हो गया, जगय का नाम और उत्खनन करता है, ठीक है? ठीक है? ठीक है? तो सबसे वहले बात करते हैं हम लोग, हडपा सपिता की बारे में, ये है मांट गुमरी पंजाब पाकिस्तान में है, ठीक है? ये रावी नदी के तट पर है, इसकी खोजुई 1921 में दयाराम साहिनीन है, फिर दूसरा है मोहन जोदुरों, ये सिंद पाकिस्तान में, ये सिं खोज की, फिर आमरी है, 1929 में इसकी खोज एन जी मजूमदार ने की, फिर चन्यू देडू सिंद पाकिस्तान में, ये सिंदू नदी पर है, 1931 में एन जी मजूमदार ने इसकी खोज की, ठीक होत्खनन करता रहे, फिर सूत कांग डोर, ये वल्यूचिस्तान पाकिस्तान मे हैं दस नदी पर है 1927 में सर ओरेल इस्टीन नहीं इसकी कोच की पिर आलम गिरपूर यह मेरट उत्तर फिदिस में हिंड़न नदी पर कि 1922 से 55 इस वी में यकदत सर्मा नहीं इसकी कोच की फिर है रोपड यह पंजाब सतलच तटपर इस सतलच नदी के किनारे है 1950 पचपन में इसकी कोच की बीबी लाल और यकदत सर्मा फिर है रंगपूर गुजरात मादर नदी के तटपर 1953 में इसकी कोच भी मादाव सुरो बस एवं रंगनाद राहो ने फिर है काली बंगा यह हनुमान गड़ राजिस्थान में घगघर नदी के तटपर 1953 में इसकी कोच की डॉक्टर ए गोसन है फिर है कोट तीची इस सिंध पाकिस्तान में सिंधू नदी के तटपर 1955 संतावन में इसकी कोच एव खान ने की फिर लोथल एहमदाबाद गुजरात में इसकी कोच भुगवा नदी के किना रहे है 1955 से 1963 में इसकी कोच एस आर्राव और माधव सुरूप ने वत्ष न की फिर पिरवास पाटन 1956 संतावन में फिर देशलपूर 1963 में केबी सौंदर राजन ने फिर सूर कोट दा वलूचिस्तान 1975 में जेपी जोसी बनवाली हेसार हर्याडा में 1973 में डोक्टर आर एस विश्ट ने की इसकी कोच एव वाला कोट अरब सागर के तटपर 1989 में जोर्ज एफ डेल्स ने इसकी कोच की फ्रेदोला वीरा भारत में सबसे बड़ा हरापा काली निसतल है गुझराट में अन्नमात्मूड इसतर तो मेहरगड, बलूचिस्तान पाकिस्तान में, फिर देरा इसमाईल खान पंजाव पाकिस्तान में, फिर राखीगडी ये हर्याड़ा में, मांडा ये जम्मु कस्मीर में, रोजडी एवं प्रिभास पातन ये गुजराद में, चलिए तो ये था हमारा सिंदु घाटी सब्वता या हडपा सब्वता वह आंगे बात करेंगे बैदिक सब्वता की बारे में ठीक है बैदिक सब्वता की बारे